नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, हमें जब भी घर बनवाना होता है, हमें अपने घर का नक्शा यानी प्लान, डिज़ाइन और एलिवेशन बनवाना होता है। सबसे पहली बात कि हमें मकान बनाने में एक Civil engineer, आर्किटेक्चर की ज़रूरत पड़ती है। इनकी ज़रूरत क्यों पड़ती है? तो दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि जो आपका कॉन्ट्रैक्टर है, इसे प्रैक्टिकल नॉलेज तो ज़रूर होता है, लेकिन थियोरेटिकल नॉलेज नहीं होता। जैसे सॉइल बियरिंग कैपेसिटी कितनी है, मकान का टोटल लोड कितना है और लोड के हिसाब से कॉलम, बीम, फुटिंग या स्लैब में कौन सा सरिया सही रहेगा, फुटिंग की डेप्थ क्या होनी चाहिए और वास्तु डायरेक्शन के हिसाब से हमारे घर में वॉशरूम, किचन, बाथरूम, पूजा रूम, डाइनिंग रूम, ये सब कहाँ कहाँ होना चाहिए। इन सभी काम के लिए हमें एक Civil engineer, आर्किटेक्ट या structural engineer की ज़रूरत पड़ती है। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि एक Civil engineer या आर्किटेक्ट आपसे मकान का नक्शा, एलिवेशन और टू डी थ्री डी मॉडल बनाने के लिए कितना पैसा लेते हैं। तो चलिए सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि वो आपको क्या-क्या सर्विस प्रोवाइड करते हैं और किस सर्विस का क्या-क्या चार्ज लेते हैं। तो देखिए, सबसे पहले एक Civil engineer डिज़ाइन करता है हमारे घर का टू डी डिज़ाइन। तो देखिए, सबसे पहले एक Civil engineer डिज़ाइन करता है हमारे घर का टू डी डिज़ाइन, जिसे आप घर का प्लान या नक्शा भी कह सकते हैं। टू डी डिज़ाइन में एक Civil engineer हमारे घर के अकोमोडेशन को प्लान करता है, जैसे bedroom, washroom, kitchen, bathroom, puja room, stairs, store room, इन सब की डिज़ाइनिंग को ही टू डी डिज़ाइनिंग कहा जाता है। यानी कि आप एक Civil engineer को अपनी रिक्वायरमेंट बताते हैं तो उसी हिसाब से वो आपका जितना भी एरिया होता है उसमें सभी अकोमोडेशन को प्लान करता है कि इनका साइज़ एग्जैक्ट कितना होगा, क्या-क्या चीज़ कितनी बड़ी होगी और कहाँ प्लेस होगी। तो इसे हम बोलते हैं टू डी डिज़ाइन, यानी कि घर का नक्शा। तो टू डी डिज़ाइन का इंजीनियर चार्ज लेते हैं four to five rupees per square feet. ये रेट वेरी करता है city to city, architect to architect और इसके एक्सपीरियंस पर। यानी कि एक नया आर्किटेक्ट होगा तो वो आपसे फोर रुपीज़ पर स्क्वायर फीट लेगा, लेकिन एक अच्छा पुराना एक्सपीरियंस वाला architect six rupees per square feet तक ले लेता है। जैसे मान लो आपका एरिया थाउजेंड स्क्वायर फीट है तो इसका टू डी डिज़ाइन का चार्ज पड़ेगा four thousand to six thousand rupees.
दूसरे नंबर पर आता है 2D design as per vastu guidelines, जिसमें वो हमारा घर वास्तु डायरेक्शन के हिसाब से प्लान करके देंगे। और जैसे कि आप सब जानती ही हैं कि वास्तु की एक बहुत बड़ी इम्पोर्टेंस है हमारे घर की कंस्ट्रक्शन में। तो वास्तु के अकॉर्डिंग अगर आप 2D डिज़ाइन बनाते हो तो इसका architect five to seven rupees per square feet तक ले लेते हैं। इसके बाद आता है 2D designing with structural details, electrical और प्लम्बिंग डिटेल्स। देखिए, स्ट्रक्चरल डिटेल्स में वो आपको बता देंगे कि फाउंडेशन की डेप्थ क्या होगी, कॉलम, बीम, स्टेयरकेस और स्लैब में सरिये का साइज़ क्या रहेगा और आपकी स्लैब कौन सी रहेगी, वन वे या टू वे। तो स्ट्रक्चरल डिटेल्स में आपको ये सब डिटेल्स मिलेंगे। हमें थोड़ा इलेक्ट्रिकल के बारे में भी गाइडेंस देंगे कि हमारे इलेक्ट्रिकल लाइंस कहाँ कहाँ से जाएंगे और एमसी बॉक्स वगैरह कहाँ हो। हमारे प्लम्बिंग की भी डिटेल्स देंगे कि हमारे सीवेज पाइप और ड्रेनेज पाइप और वेस्ट पाइप कहाँ से होकर निकलेंगे और इनके चैम्बर कहाँ बनेंगे। इसके लिए वो आपको चार्ज करते हैं eight to ten rupees per square feet, क्योंकि इसमें वो six to seven detailed drawing बनाकर देते हैं। इसके बाद आता है two D designing by structured design, यानी कि अगर आपको structural engineer से डिज़ाइन करवाना है तो इसमें वो column, beam, plinth beam, tie beam, slab और फुटिंग की पूरी डिटेल देंगे कि स्लैब में हमारी क्रैंक बार और डिस्ट्रीब्यूशन बार में कितनी अंदर जाकर बेंड होगी। इसके साथ साथ फाउंडेशन की डिटेल भी बताएंगे एज़ पर एसबीसी यानी सॉइल बियरिंग कैपेसिटी। इसमें वो आपको नंबर ऑफ स्टील बार बताएंगे, सेंटर टू सेंटर स्पेसिंग कितनी रखना है वो भी बताएंगे, कंक्रीट ग्रेड क्या रहेगा वो भी बताएंगे, बार बेंडिंग शेड्यूल भी बताएंगे और आपके कॉन्ट्रैक्टर को भी अच्छे से बिठा कर भी समझाएंगे कि लोहा कैसे काटना और बांधना है। इसका वो आपसे चार्ज करते हैं eight to ten rupees per square feet. इसके बाद आता है two D elevation. Two D elevation यानी घर के बाहर का रूप के वो बाहर से कैसे दिखेगा, कराना बहुत ज़रूरी होता है। टू डी एलिवेशन के लिए एक civil engineer two thousand five hundred to five thousand rupees लेता है तीन फ्लोर तक के मकान के लिए। अगर ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड डिज़ाइन बनाना हो तो आपको टॉप व्यू और फ्रंट व्यू दोनों देते हैं। इसमें आप इंच बाय इंच एक एक मेजरमेंट देख सकते हैं। कॉन्ट्रैक्टर बड़ी ही आसानी से बना देता है टॉप व्यू और फ्रंट व्यू दोनों के मिलने पर। इसके बाद अगर आप चाहते हैं कि टू डी एलिवेशन बनवाने से पहले आपको ये भी पता चलेगा कि एक्चुअल में बनने के बाद आपका घर कैसा दिखने वाला है।
कलर वगैरह जो इस पर होगा वो इस पर कैसे दिखेगा। तो फिर हम कॉम्बो लेते हैं 2D and 3D elevation, जिसमें ग्राउंड फ्लोर का अप्रॉक्सीमेटली फाइव थाउजेंड रुपीज़ और दो फ्लोर का अप्रॉक्सीमेटली सेवन थाउजेंड रुपीज़। और इसके बाद आता है थ्री डी डिज़ाइनिंग एंड मॉडलिंग, जो आजकल ट्रेंडिंग में है। इसमें आप वीडियो के ज़रिए देख सकते हैं अलमीरा, एलईडी, एसी ये सब कहाँ प्लेस होंगी और हमारे घर में कितना स्पेस बचेगा। इन सब के लिए थ्री डी डिज़ाइनिंग की जाती है। इसके लिए civil engineer eight to ten rupees per square feet charge करते हैं। और इसके बाद आती है आपके घर की एस्टिमेशन एंड कॉस्टिंग। जो भी मकान आप बना रहे हो इसमें कितना पैसा लगेगा, कितना मटेरियल लगेगा, कौन सा मटेरियल कितना लगेगा, लेबर कितने चाहिए, सारी डिटेल आपकी एस्टिमेशन में आती है। और इसके लिए एक civil engineer four to six rupees per square feet charge करता है। इसके बाद आता है सुपरविजन बाय Civil engineer, जिसका एक civil engineer fifteen to twenty rupees per square feet तक लेगा। पर यह आपका एक एक्स्ट्रा खर्च है, क्योंकि ये टोटली आपके बजट पर डिपेंड करेगा। अगर आपको लगता है कि आपका कॉन्ट्रैक्टर ठीक नहीं है या पता नहीं है कि सही काम करेगा या नहीं, अपने कॉन्ट्रैक्टर पर थोड़ा सा भी डाउट है, तो ऐसे में आप एक Civil engineer से सुपरविजन करा सकते हैं। इसमें वो आपको eight to ten site visit देंगे। आपके कॉलम मार्किंग के समय, कॉलम का सरिया बांधते समय, ब्रिक वर्क करते समय, स्लैब का सरिया बांधते हुए और स्लैब की कास्टिंग के समय, सैनिटरी का काम होते समय और इलेक्ट्रिकल फिटिंग के समय, एलिवेशन के बनते समय, इलेक्ट्रिकल फिटिंग के समय, एलिवेशन बनते समय, फ्लोरिंग, किचन और प्लम्बिंग का काम होते समय और हर चीज़ को अच्छे से चेक करके काम करवाएंगे। यानी अप्रॉक्सीमेटली सिक्स टू टेन विजिट वो करते हैं, जो बड़ी ही यूज़फुल होती है। और मेरी सजेशन है कि आपको ये सर्विस मकान बनवाते समय ज़रूर लेनी चाहिए, जो बहुत ही यूज़फुल होती है और मकान भी आप बार-बार नहीं बनाते। इसके बाद आखिर में है supervision and presence of civil engineering. ये प्रीमियम सर्विस होती है। ये सिविल और structural engineer दोनों हमें एक साथ देते हैं। वो आपको चार्ज करते हैं hundred to one twenty rupees per square feet. इसमें भी आपकी साइट पर हर अल्टरनेट डे पर विजिट करते हैं और आपकी साइट पर एक से दो घंटे का टाइम देते हैं। इसमें आपको कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं, बस आपको साइट पर मटेरियल ही देना होता है। वो अपने आप कॉन्ट्रैक्टर से बात करते हैं और सुपरवाइज करते हैं। वो हमें क्वालिटी टाइल्स सेलेक्ट करवाते हैं हमारे साथ मार्केट जाकर और।
हमारे साइट लेबर, इलेक्ट्रीशियन, प्लम्बर सबसे अच्छे से एक एक काम करवाते हैं। ब्रिक्स की अलाइनमेंट चेक करते हैं, प्लास्टर की थिकनेस, पेंट पुट्टी की थिकनेस चेक करते हैं और जो साइट पर लेटेस्ट इक्विपमेंट यूज़ हो रहे हैं जैसे
Concrete vibrator.
प्लेट कॉम्पैक्टर, सबका भी ध्यान रखते हैं कि इन्हें कब कब और कहाँ कहाँ यूज़ करना है, वो ये सब चीज़ें चेक करते हैं। तो दोस्तों, यहाँ मैं समझता हूँ कि आपको हाउस प्लान और डिज़ाइनिंग को लेकर सभी क्वेरीज ख़त्म हुई होंगी और एक Civil engineer का कितना इम्पोर्टेंट रोल होता है ये भी पता चल गया होगा। तो मैं समझता हूँ कि ये जानकारी आपके लिए यूज़फुल होगी। वीडियो अगर अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और शेयर करें और कमेंट ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।